हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Security Printer Press Hyderabad की जो रिक्रूटमेंट आई थी उसको आपको कैसे ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है स्टेप बाय स्टेप। आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन बताने वाले हैं कि बिना कोई मिस्टेक के आप इस फॉर्म को कैसे स्टेप बाय स्टेप जो है फिल कर सकते हैं अपने मोबाइल से। दोस्तों, आपने इस वीडियो को एक बार पूरी देख लिया तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल से जो है इस फॉर्म को step by step online mode में अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस फॉर्म को भरने से पहले आप जो है इसकी एलिजिबिलिटी कैटेगरी की वीडियो देख ले, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, उसके बाद ही जो है आप फॉर्म फिल करें। यानी कि दोस्तों, अगर किसी तरह का आपसे क्वालिफिकेशन मांगा गया, अगर वो क्वालिफिकेशन आपके पास नहीं है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, ना आपकी टाइम कोई वेस्ट होगी। इसलिए उस वीडियो को जाकर देख लें कि कौन-कौन कैंडिडेट कितने पोस्ट है कैटेगरी वाइज, उसके बाद ही इस फॉर्म को फिल करें। तो अब चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि जो Security Printer Press Hyderabad की जो फॉर्म आई है उसको कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और क्या-क्या आपको कौन से डॉक्यूमेंट कौन से फॉर्मेट में और फ़ोटो की फॉर्मेट क्या है, साइज कितनी रहनी चाहिए, इसके अकॉर्डिंग पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो बने रहिएगा हमारे YouTube channel study zone के साथ। दोस्तों, अभी तक आपने हमारा YouTube channel study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जिस ग्रुप पर शेयर करना है जरूर शेयर कर दीजिएगा। और साथ ही दोस्तों, डिस्क्रिप्शन के डब्बे में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ से ज्वाइन हो जाइएगा। ज्वाइन होने का दोस्तों ये फ़ायदा है कि इसके रिगार्डिंग अगर कोई भी नोटिस जारी होती है तो आपको सबसे पहले टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दिया जाएगा और साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें। तो जैसे कि दोस्तों आपको सबसे पहले गूगल पर सर्च करना है। यहाँ पर सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आ जाएंगे। जैसे ही दोस्तों अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे कि जो है Security Printer Press Hyderabad, तो इसके आप ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। इंटरफेस खुल के आने के बाद सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको कैरियर वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ नया इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके सामने जो भी लेटेस्ट रिक्रूटमेंट है वो यहाँ पर निकल कर आ जाएगी। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि एडवर्टाइजिंग नंबर देख सकते हैं कि एक दो हज़ार इक्कीस है। पोस्ट ऑफ the application जो है सुपरवाइज़र और junior officer assistant in Hindi, यानी कि दोस्तों आपको हिंदी की अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए। और यहाँ पर पब्लिशर डेट 15 मार्च 2021 को है। यहाँ पर देख सकते हैं कि यूनिट जो है Security Printer Press Hyderabad है और लास्ट डेट इसकी अप्लाई करने की है वो 10 अप्रैल रखी गई है, 10 अप्रैल 2021। यहाँ से आप जो है इसकी एलिजिबिलिटी कैटेगरी की जो है जो पीडीएफ देख सकते हैं, साथ ही डाउनलोड कर सकते हैं।
और साथ ही दोस्तों यहाँ से आप जो है अप्लाई ऑनलाइन क्लिक पे कर कर जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमको अप्लाई ऑनलाइन वाले क्लिक पर करना है। दोस्तों आप यहाँ से वेबसाइट पर भी आके कर सकते हैं और साथ ही दोस्तों अभी तक जो है अभी आपको वेबसाइट के कारण नहीं मिल पाती है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से भी जो है जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ऑनलाइन वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ नया इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर ये इंटरफेस खुलकर आ चुका है और इसमें साफ-साफ कहा जा रहा है कि जो सिक्योरिटी जो प्रिंटर है उसकी ये जो है फॉर्म खुलकर आ चुकी है। यहाँ से आप डेट भी देख सकते हैं कि जो डेट क्या रखी गई है, पंद्रह तीन से यहाँ रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, न्यू रजिस्ट्रेशन और जो है लॉगिन रजिस्ट्रेशन। यानी कि दोस्तों इस रिक्वायरमेंट के अलावा इस, इस भर्ती में आपने कभी भी फॉर्म फिल किया है तो आपके पास अपनी रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और कैप्चर डालकर जो है आप डायरेक्ट प्रोसीड कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो कैंडिडेट नए हैं उनके पास अभी तक कोई भी अपडेट नहीं है या कह लीजिए अभी तक वो इसके लिए अप्लाई नहीं किए हैं, तो यहाँ पर दोस्तों उन्हें नए रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। इस रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको छः चरण में छः चरण में यहाँ पर आपको डालना है। यहाँ पर आपकी फॉर्म फिल होगी। सबसे पहले आपकी बेसिक नॉलेज पूछी जाएगी, जो भी है वो पूछी जाएगी, फिर आपको फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना है, फिर आपकी डिटेल्स और फिर प्रीव्यू और फिर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद जो है जो है फिर पेमेंट करना है यहाँ पर दोस्तों। तो सबसे पहले इसको आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने में दोस्तों आपसे किसी तरह की गलती ना है, कोई भी गलती होती है तो आपको यहाँ पर दोबारा रजिस्ट्रेशन को एडिट करने का मौका नहीं दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों आपको जो है पूरे ध्यान से देखना है और तभी आपको इस पर जो है फिल करना है। तो चलिए दोस्तों बने रहिएगा, हम आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको अपनी टेंथ के मार्कशीट ले लेनी है, क्योंकि टेंथ के मार्कशीट के अनुसार ही जो है आपको पूरी डॉक्यूमेंट फिल करनी है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला नाम जान लीजिए, जैसे मेरा चैनल का नाम है स्टडी, तो मैंने सबसे पहले यहाँ स्टडी लिख लिया। स्टडी लिखने के बाद दोस्तों यहाँ से फिर मुझे कंफर्म में स्टडी लिखना है। मिडिल नेम मेरा नहीं है तो इसलिए हम छोड़ देंगे। अगर जो भी आपका मिडिल नेम है तो के है, तो यहाँ भी कंफर्म करने के लिए के लिखेंगे। और अभी लास्ट नेम मेरा जोन है तो यहाँ पर हम जोन लिख लिया, फिर कंफर्म यहाँ पर जोन लिखेंगे तो यहाँ पर फुल नेम यहाँ आ जाएगा, study zone यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको जो है मोबाइल नंबर डालना है जिसके आगे कोई भी डिजिट ना हो, जीरो ना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ बताया गया है। तो इसके अकॉर्डिंग दोस्तों जिस मोबाइल से आप हमारे यूट्यूब चैनल study zone का वीडियो देख रहे हैं उसके अकॉर्डिंग जो है आपको यहाँ पर डिटेल्स डालनी है, वही मोबाइल नंबर की डिटेल डालनी है। तो जो भी आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर है वो एक्टिव है, यहाँ पर आपको डालना है। और साथ ही दोस्तों फिर से यहाँ पर आपको कंफर्म वाले बटन पर क्लिक कर कर जो है आपको फिर अगेन दोबारा डाल देना है कि किसी तरह कोई गलती नहीं है। अगर मिस्टेक होगी तो यहाँ पर जब आप सबमिट करेंगे तो वो आपको जो है बता देगा कि आपकी यहाँ पर मोबाइल नंबर जो है गलत है, आप फिर से रीचेक कर लीजिए।
अगर आपके पास अल्टरनेटिव नंबर है तो यहाँ पर अच्छी है। अल्टरनेटिव नंबर देने का दोस्तों ये फ़ायदा है कि अगर किसी के कारण आपकी इस मोबाइल नंबर पर सूचना नहीं आती है तो इसके रिगार्डिंग इस पर भी आपकी जो है मैसेज आ जाएगी, चाहे मेल आ जाएगी, जो भी इस नंबर पर रहेगी रिगार्डिंग आ जाएगी यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी वही डालनी है जिसमें आपको एट the rate और डोमेन नहीं लगाना है। जैसे मान लीजिए मेरा ईमेल आईडी study zone मैंने लिख दिया, यहाँ से मेरा जो है एट the rate लगा हुआ है, यहाँ से हम डोमेन अपना सेलेक्ट कर लेंगे, जीमेल है तो यहाँ पर जीमेल लिख देना है, क्योंकि सारे कैंडिडेट जो है जीमेल ही चलाते हैं, इसलिए जीमेल रहेगा। और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है अपने जीमेल आईडी से, तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही दोस्तों कंफर्म में आपको यहाँ पर पूरी डालनी है study zone at the rate Gmail dot com यहाँ पर डालनी है। यहाँ पर डालने के बाद ये आपसे ये सिक्योरिटी कोड पूछ रहा है, सिक्योरिटी कोड आपको डालना है। सिक्योरिटी कोड डालने के बाद अगर ये आपको दिक्कत आ रही है तो यहाँ से आप दाब के इसकी यहाँ पर रिफ्रेश कर कर चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर चेंज करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने एक नया इंटरफेस खुलकर आ जाएगा, जिस पर आपकी पूरी इन्फॉर्मेशन जो है बताई होगी। तो यहाँ पर दोस्तों तीसरा सेक्शन जो आएगा रिगार्डिंग, क्योंकि दोस्तों अभी तो मैंने लॉगिन किया है पर अभी तक मेरे पास ईमेल आईडी नहीं आई है। जैसे ही दोस्तों उसकी यूज़र आईडी और पासवर्ड आती है मैं आपको आगे की प्रीव्यू बताता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको फ़ोटो और सिग्नेचर, क्योंकि इसके पहले मैंने वीडियो बना चुकी है इस फॉर्म के भर्ती से रिलेटेड, तो मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इसमें दे देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों फिर आपको फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपनी फ़ोटो अपलोड करने हैं जो 20 के बी से लेकर 50 के बी तक होते हैं। अगर आपको फ़ोटो रिसाइज करने नहीं आती है तो आप कमेंट के माध्यम से हमें बताइएगा, आपके लिए स्पेशल वीडियो हम बनाकर लिंक प्रोवाइड करेंगे। आप देख के सीख जाइए एकदम ईजिली तरीका से कि फ़ोटो कैसे रिसाइज करते हैं। यहाँ से फ़ोटो आपकी 20 से लेके 50 तक होनी चाहिए और जो आपकी सिग्नेचर होगी वो 10 से लेके 20 के बी तक ही होनी चाहिए। उसके होने के बाद फिर से आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपकी दूसरी जो चैप्टर पूरी हो गई। तीसरे में आपको अपने नाम, पता, मदर नेम, फादर नेम और आपकी जो है डिस्ट्रिक्ट जो है आपकी स्टेट वो फिल करनी है। फिल करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है, प्रीव्यू देखना है और यहाँ पर जो आपकी टेंथ के डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं वो आपको लगाना है। लगाने के बाद जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स मांगे गए वो सब आपको फिल करना है और छठा में आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद कुछ घंटों बाद आपको जो है जो है वेरीफाइड किया जाएगा। उसके बाद ही जो है आप जो है फिर से लॉगिन कर कर अपने प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको फॉर्म भरने में किसी तरह की दिक्कत है या कोई भी क्यूरीज आती है तो आप कमेंट के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं, आपकी पूरी सहायता की जाएगी।
यहाँ पर दोस्तों अगर रिगार्डिंग कोई भी अगर एक स्टेप आपको समझ नहीं आता है तो कमेंट करके ज़रूर पूछ पूछिएगा, क्योंकि फॉर्म फिल करने में अगर गलती करेंगे तो आगे चलकर आपको जब ज्वाइनिंग होगी, जब आपकी मेरिट बनेगी तो उसके अकॉर्डिंग जो है आपके फॉर्म की गलत होने के कारण से ही आपको जो है डिस्क्वालीफाइड कर दिया जा सकता है। तो इसलिए दोस्तों फॉर्म को अच्छे से भरेंगे, टाइम भले लग जाए, इसलिए दोस्तों काफ़ी अच्छे से फॉर्म फिल करेंगे। फिर भी अगर किसी तरह का कन्फ्यूज़न है तो कमेंट के माध्यम से जरूर पूछेंगे। और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है, इसलिए लाइक कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।